Hello everyone, welcome back to CSP। आज हम करेंगे Changes Around Us. बहुत ही इजी चैप्टर है, वीडियो को अंत तक देखोगे तो आसानी से चैप्टर समझ आ जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं। Change is a continuous process, it is the law of nature. Change means परिवर्तन, एक लगातार होने वाली प्रक्रिया है। यह एक लॉ ऑफ नेचर है। कहा जाता है कि बदलाव ही प्रकृति का नियम है। हमारो, हमारे चारों तरफ बहुत सारे चेंजेस होते रहते हैं। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं जिनकी मदद से हम चैप्टर को आसानी से समझ पाएंगे। हम सभी कभी ना कभी छोटे बेबी होते, धीरे धीरे हमारी बॉडी ग्रो करती है, हमारा वेट बढ़ता है, हमारी हाइट बढ़ती है और हम लाइफ की स्टेजेस में आगे बढ़ते जाते हैं। जैसे कि चाइल्डहुड से हम अडल्ट एज में आते हैं और अडल्ट एज से हम ओल्ड एज एज में आते हैं। तो इस तरह पूरी लाइफ में हमारे नेल्स ग्रो करते हैं, हमारे हेयर ग्रो करते हैं। तो आपको क्या लगता है कि ये चेंज किस तरह का चेंज है? ये चेंज है चेंज इन साइज। किस तरह का चेंज है? Change in size. बचपन से लेकर हमारी बॉडी में अलग-अलग तरह के चेंजेस होते रहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ऐसा ही होता है प्लांट्स और एनिमल्स के साथ भी। एक छोटा सा सीड जिसको हम सोइल में लगाते हैं और वो समय के साथ-साथ वो छोटा सा सीड जिसको हमने सोइल में लगाया था, देखते ही देखते एक बड़ा ट्री बन जाता है। और ऐसा ही एनिमल्स के साथ होता है। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in size. आगे बढ़ते हैं। गर्मियों में आपने देखा होगा कि टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है, जैसे कि आपने इन गर्मियों में देखा। सर्दियों में सर्दी बहुत बढ़ जाती है। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in temperature. In fact change in temperature हमारी डेली लाइफ में होता है। हम अपनी डेली लाइफ में देखते हैं कि कभी दिन में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो रात में टेम्परेचर कम हो जाता है। किसी दिन ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो अगले दिन बारिश होती है और टेम्परेचर कम हो जाता है। तो ये चेंज तो हमारी डेली लाइफ में अप एंड डाउन होता रहता है। आगे देखते हैं। आप देख रहे होगे कि सारे प्लैनेट्स क्या करते हैं, सूर्य के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? चेंज इन पोजीशन। जैसे कि अभी आप देखोगे ये अर्थ है, हमें इसका चक्कर लगाना है, रिवॉल्व करना हमें इसके चारों तरफ। तो हम यहाँ से अपनी पोजीशन स्टार्ट करते हैं और कुछ समय बाद हम यहाँ पर पहुँच जाते हैं। तो ऐसे हम रिवॉल्व करते करते हम चक्कर लगाना शुरू करते हैं। तो क्या होता है कि जैसे हम रिवॉल्व करना शुरू करते हैं हमारी पोजीशन भी चेंज होने लग जाती है। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in position.
सुबह सुबह अगर आप स्काई को देखो या सनसेट के टाइम स्काई को देखोगे तो आपको स्काई कुछ इस तरह का दिखेगा, येलो एंड रेडिश, और दिन के समय ब्लू, और वहीं रात को डार्क कलर का, का स्काई दिखेगा। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in colour. Next, अगर आप पानी को बॉईल करते हो तो आप पाओगे कि पानी बॉईल होने पर वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in state. क्यों? क्योंकि लिक्विड गर्म होने पर किसमें कन्वर्ट हो रहा है? गैस में कन्वर्ट हो रहा है। इसी तरीके से अगर हम आइस को मेल्ट करते हैं रूम टेम्परेचर पे तो सॉलिड किसमें चेंज हो जाएगा? लिक्विड में चेंज हो जाएगा। और वापस उसको फ्रीज करेंगे तो लिक्विड किसमें चेंज हो जाएगा? सॉलिड में चेंज हो जाएगा। तो इस ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Change in state. All right, अभी तक हमने बहुत सारे चेंजेस के बारे में बात कर ली है। ऐसे चेंजेस जो हम अपनी डेली लाइफ में हर दिन हर समय अपने आसपास देखते हैं। तो कभी आपने ये सोचा है कि ये चेंजेस जो अभी हमने बात की इनको हम ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं? क्या कुछ ऐसा है जो इन सब चेंजेस के बीच में सिमिलर है? So let's find out this answer. जी हाँ, इन चेंजेस को हम क्लासीफाई कर सकते हैं और ये चेंजेस क्लासीफाई होते हैं दो टाइप्स में, रिवर्सेबल और नॉन रिवर्सेबल। तो अब बात करते हैं रिवर्सेबल चेंज के बारे में। ऐसे चेंज जिनको हम रिवर्स कर सकते हैं, ये चेंज परमानेंट नहीं होते। इनसे जो चेंज सब्सटेंस है उसको हम ओरिजिनल फॉर्म में वापस ला सकते हैं। तो ये चेंज क्या हुए? रिवर्सेबल चेंज। जैसे कि हमारे पास यहाँ ऑरेंज कलर का पेपर है और इसको हमने किसमें कन्वर्ट किया? पेपर बोट में। क्या अब मुझे पेपर बोट से वापस ओरिजिनल फॉर्म में जो मेरा ऑरेंज पेपर था वो वापस मिल जाएगा? या फिर मैं इस पेपर से कोई और चीज़ बनाती हूँ तो मुझे वो पेपर वापस ओरिजिनल फॉर्म में मिल जाएगा? हाँ, मुझे वापस वो पेपर अपनी ओरिजिनल फॉर्म में मिल जाएगा। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि ये जो बोट पेपर है इसको मुझे वापस खोलना है और खोलते ही ये वापस अपनी ओरिजिनल सब्सटेंस में जो कि मेरा पेपर था वो वापस मुझे मिल जाएगा। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? रिवर्सेबल चेंज हुआ। आपने पूरे चेंज को क्या कर दिया? रिवर्स कर दिया। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं कि ये पेपर है हमारे पास, इस पेपर को मैंने क्रश कर दिया। अब मुझे क्या ये वापस ओरिजिनल फॉर्म में मिल जाएगा? हाँ, मुझे वापस ये ओरिजिनल फॉर्म में मिल जाएगा। तो ये चेंज भी किस तरह का चेंज हुआ? रिवर्सेबल चेंज हुआ। हमने दोनों ही सब्सटेंस को क्या किया? वापस ओरिजिनल फॉर्म में ट्रांसफ़र कर दिया। तो हमारे चेंज जो रिवर्स हो जाते हैं वो क्या कहलाएँगे? रिवर्सेबल चेंज कहलाएँगे।
अब बात करते हैं नॉन रिवर्सेबल चेंज की। ऐसे चेंज जिनको रिवर्स नहीं किया जा सकता और ये चेंजेस कैसे होते हैं? परमानेंट चेंजेस होते हैं और इनसे हम ओरिजिनल सब्सटेंस को वापस रिवर्स नहीं कर सकते। तो ये चेंज क्या हुए? नॉन रिवर्सेबल चेंज हुए। इनसे हम वापस ओरिजिनल फॉर्म में वापस रिवर्स नहीं कर सकते अपने सब्सटेंस को, तो वो चेंज क्या होंगे? रिवर्सेबल, नॉन रिवर्सेबल चेंज होंगे। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। ये वही ऑरेंज पेपर है जिसको हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया था? पेपर बोट में कन्वर्ट कर दिया था। और अब हमें हमारा ओरिजिनल पेपर हमें वापस मिल जाएगा। पेपर बोट से वापस हमें अपना ओरिजिनल पेपर वापस मिल जाएगा। बट अगर इसको हम जला देते हैं तो जलाने पर क्या होगा? ये ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा और ऐश से क्या निकलेगी? स्मोक निकलेगी। तो अब हमें अपना ओरिजिनल पेपर जो कि ऑरेंज कलर का पेपर था वो वापस मिल जाएगा? नहीं, जलाने के बाद क्या होगा? वो ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा और एक न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन होगी और उससे हमें हमारा ओरिजिनल सब्सटेंस वापस नहीं मिलेगा। I hope अब आपने समझ लिया होगा कि रिवर्सेबल चेंज क्या होते हैं और नॉन रिवर्सेबल चेंज क्या होते हैं। रिवर्सेबल चेंज जिनको हम वापस रिवर्स कर सकते हैं और जिनसे हमारा ओरिजिनल सब्सटेंस हमें वापस मिल जाता है, और नॉन रिवर्सेबल चेंज जिनको हम रिवर्स नहीं कर सकते और हमारा ओरिजिनल सब्सटेंस हमें वापस नहीं मिल सकता। ऑल राइट, आगे बढ़ते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिनमें आपको बताना है कि ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ, रिवर्सेबल चेंज हुआ या नॉन रिवर्सेबल चेंज हुआ। सो फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यह एक आइसक्रीम जो कि हीट के कारण क्या होगी, मेल्ट होगी। क्या मुझे मेरी वापस आइसक्रीम वापस मिल जाएगी? जिस फॉर्म में थी, ओरिजिनल फॉर्म में थी, तो वो मुझे वापस मिल जाएगी? हाँ, मुझे वापस मिल जाएगी। कैसे मिलेगी? मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, वापस फ्रीज करना पड़ेगा और फ्रीज करने के बाद मुझे वापस मेरी आइसक्रीम मिल जाएगी जो कि ओरिजिनल फॉर्म में वापस कन्वर्ट हो जाएगी। इसको मैं रिवर्स कर दूंगी। ये चेंज क्या हुआ, रिवर्सेबल चेंज हुआ। क्या चेंज हुआ, रिवर्सेबल। नेक्स्ट है, ये है आटा। हमने आटे से किस में कन्वर्ट किया, आटे को रोटी में कन्वर्ट कर दिया। अब मुझे रोटी से वापस आटा मिल सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन हुआ और इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ, नॉन रिवर्सेबल। क्यों? क्योंकि हम इसको वापस रिवर्स नहीं कर सकते।
मेरे घर में एक पार्टी थी और मैंने काफ़ी बैलून फुला लिए थे। अब मुझे पार्टी ख़त्म होने के बाद वापस वो बैलून वापस उसी फॉर्म में मिल जाएंगे ताकि मैं उसको नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करके रख सकूं। यस ऑफ कोर्स, हमें सिर्फ क्या करना पड़ेगा, उन बैलून्स की हवा निकालनी है। तो ये चेंज किस तरह का चेंज हुआ? Reversible change. जैसे ही हमने बैलून से हवा निकाली वो वापस अपनी ओरिजिनल फॉर्म में आ जाएंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने एक न्यू पेंसिल और इरेजर खरीदी और रिपीटेड यूज़ के कारण ये छोटे होते चले गए। क्या मुझे अब मेरी पेंसिल और इरेजर वापस न्यू फॉर्म में मिल सकती है? नहीं। क्यों? क्योंकि इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। तो ये चेंज क्या हुआ? नॉन रिवर्सेबल चेंज। वापस मुझे उसी फॉर्म में अपनी पेंसिल और इरेजर नहीं मिल सकती, हमें ओरिजिनल सब्सटेंस वापस नहीं मिल सकता। ये ग्लास में कुछ पानी है, इसको हमने क्या किया, आइस क्यूब ट्रे में डालकर फ्रीज कर दिया। तो क्या अब मैं वापस इस पान फ्रिज जो हमने आइस क्यूब बनाई थी उससे वापस हमें पानी मिल सकता है? जो मेरा ओरिजिनल सब्सटेंस था वो मुझे वापस मिल जाएगा? यस, हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको रूम टेम्परेचर में बाहर रखना पड़ेगा और ये अपनी उसी फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में वापस कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चेंज क्या हुआ? Reversible change. जैसे ही रूम टेम्परेचर में आइस मेल्ट होगी ये लिक्विड की फॉर्म में ट्रांसफ़र हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। ये कुछ ऑरेंजेस है और इसको हमने किस में कन्वर्ट कर लिया, हमने इसका जूस बना लिया। तो अब हम इसको रिवर्स कर सकते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते और इससे हमें ओरिजिनल सब्सटेंस मीन्स ऑरेंज हमें वापस नहीं मिल पाएंगे। तो ये चेंज क्या हुआ? नॉन रिवर्सेबल चेंज हुआ। I hope आप रिवर्सेबल चेंज और नॉन रिवर्सेबल चेंज अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर बात करते हैं, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। तो देखते हैं कि एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है। जब किसी ऑब्जेक्ट को हीट किया जाता है तो उसका साइज़ क्या होने लग जाता है, इंक्रीज होने लग जाता है। मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, सब्सटेंस के सेपरेट होने लग जाते हैं, उनके बीच गैप आने लग जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, साइज़ इंक्रीज हो जाता है। तो ये क्या कहलाता है, एक्सपेंशन कहलाता है। और जब उसी ऑब्जेक्ट को ठंडा करना कर दिया जाता है, कूल कर दिया जाता है, तो उसका साइज़ डिक्रीज होने लग जाता है। ऑब्जेक्ट के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास आने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके बीच का गैप कम होने लग जाता है, तो ऑब्जेक्ट का साइज़ डिक्रीज होने लग जाता है। तो वो क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन मीन्स सिकुड़ना। तो किसी ऑब्जेक्ट को गर्म करने पर वह एक्सपेंड होने लग जाता है और ठंडा करने पर उसका साइज़ डिक्रीज होने लग जाता है। अब आप सोच रहे होगे कि हम इस चैप्टर के अंदर एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन के बारे में क्यों पढ़ रहे, क्यों? क्योंकि एक्सपेंशन जो है वो क्या है, एक रिवर्सेबल चेंज है। इसी वजह से हम इस चैप्टर के अंदर एक्सपेंशन, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन के बारे में पढ़ रहे हैं। आपने डेली लाइफ में कुछ एग्जाम्पल भी देखे होंगे, तो उन्हीं एग्जाम्पल से अब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये है कुछ टूल्स जो कि हम किसके अंदर यूज़ करते हैं, एग्रीकल्चर के अंदर यूज़ करते हैं। इन टूल्स का यूज़ किस लिए किया जाता है, सॉइल को डिग करने के लिए। जब इन टूल्स को बनाया जाता है तो इनका आयरन ब्लेड, आयरन ब्लेड और वुडन हैंडल इनको अलग-अलग बनाया जाता है। उसके बाद इनको कंबाइंड किया जाता है। तो देखते हैं कि कैसे कंबाइंड किया जाता है इनको। ये आयरन ब्लेड, इसके ऊपर आप देख रहे होगे कि एक छोटी सी स्मॉल क्या है, रिंग है। इसको स्मॉलर साइज में बनाया जाता है as compare to wooden handle के। वुडन हैंडल का जो डायामीटर होता है वो जो क्या है, आयरन रिंग उससे ज़्यादा बड़ा होता है। तो अब हम सोचे कि इसको हम कैसे फिक्स करें इसके अंदर। जब हम इसको फिक्स करते हैं तो इसको आयरन ब्लेड को हीट करते हैं, और जब इसको हीट किया जाता है तो क्या होता है, रिंग का साइज इंक्रीज होने लग जाता है। मॉलिक्यूल्स के बीच क्या होता है, गैप होने लग जाता है, जिसकी वजह से रिंग का साइज इंक्रीज हो जाता है। उससे क्या होगा, हम ईजिली हैंडल को, वुडन हैंडल को इस रिंग के अंदर फिक्स कर सकते हैं। और जब जैसे ही उस आयरन को ठंडा किया जाता है या ठंडा पानी डाला जाता है तो आयरन रिंग ठंडी होकर कॉन्ट्रैक्शन में, कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में आ जाती है, मीन्स सिकुड़ने लग जाती है, उसका साइज रिवर्स होने लग जाता है। इससे क्या होगा, रिंग हैंडल के अंदर जो आयरन रिंग है उसके अंदर वुडन हैंडल अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो I hope आपको कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन अच्छे से समझ आ गया होगा।